नमस्कार एंड जोहार दोस्तों, मैं YogeshSir आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल अपना क्लासरूम में स्वागत करता हूं। और खोरठा के इस सेशन में हम लोग एक मउनी फूल कविता गुच्छ को देख रहे थे, जो कि श्री संतोष कुमार महतो द्वारा कृत है। और पिछले क्लास में हम लोगों ने देखा था हर हरि मिलन, हर हरि मिलन। इसके बाद कई तरह के लोगों का सवाल आया कि सर इसमें प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाएंगे। कविता तो पूरा मंचन हो जा रहा है, परंतु समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाएंगे। तो दोस्तों, आप लोग पूरा वीडियो को नहीं देखते हैं। अगर पूरे वीडियो को देखते तो वीडियो के अंत में मैं आप लोगों को बताता हूं कि किस प्रकार से प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्या प्रश्न बनेंगे। और जिसमें ये नहीं बता रहा हूं मैं कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे, तो ये जान लीजिए उसका वस्तुनिष्ठ प्रश्न जरूर अपलोड होंगे। तो आप लोग इसका चिंता ना करें कि किस प्रकार के प्रश्न पूछेंगे, इससे आप लोग अनजान नहीं रहेंगे, क्योंकि ये चैनल आप लोगों को JSSC पर पूरी तरह से समर्पित है। और JSSC के लिए आप लोगों को जो सवाल पूछे जाएंगे उसके लिए भी मैं ऑब्जेक्टिव्स कराऊंगा। लेकिन हाँ, जो सवाल आप लोगों के मन में उठ रहे हैं कि कविता तो पढ़ रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा है कि किस प्रकार के प्रश्न इससे आते हैं, तो आज हम लोग उसकी भी चर्चा करेंगे। तो पूरे वीडियो में बने रहें। और अगर अभी तक आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक बटन को दबा लें। और हाँ, सबसे उचित बात, जैसे कि आप लोगों ने सवाल पूछा तो आप लोग अपना सवाल पूछ सकते हैं, कमेंट के माध्यम से आप लोग अपना सवाल रख सकते हैं। जो समझ में नहीं आ रहा वो चीज़ें आप लोग कमेंट करके बता दें हमें, ताकि मैं अगला जो भी सेशन स्टार्ट करूंगा तो उसमें आप लोगों की वो कमेंट को शामिल कर लूँ। क्या होता है कि वीडियो देखते हैं और आप लोग सोचते हैं कि ये क्या करना है, ठीक है, ऐसे ही है, समझ में नहीं आया, पार हो जाता है। देखिए, रिजल्ट तो यहीं से होगी। सौ नंबर के प्रश्न यहीं से आपके आने हैं, तो सौ नंबर के प्रश्न के लिए आप समझिए कि कितना बड़ा इम्पोर्टेंट ये टॉपिक है। एक सौ बीस प्रश्नों के लिए आप लोग जहाँ पर आठ से नौ सब्जेक्ट आपको कवर करना है, वहाँ पर एक सब्जेक्ट में आपके सौ नंबर आ रहे हैं। तो ये तो मायने रखता है ना खोरठा, आपके रीजनल लैंग्वेज जो भी आपने रखा है। तो मैं चूँकि खोरठा पढ़ाता हूँ, तो खोरठा का जो कविता गुच्छ है आज एक मउनी फूल, उसी में हम लोग आगे बढ़ेंगे। और देखिए, कहानियाँ तो आसानी से समझ में आ जाती है, लेकिन कविताओं से प्रश्न जो है ना वही रिजल्ट करते हैं। मेरा मेन उद्देश्य यही था कि आप लोगों को रिजल्ट में कहीं भी बाधा नहीं है। कहानियाँ दुनिया भर के अपलोडेड है आपका यूट्यूब में, लेकिन कविताओं का गुच्छ कहीं अपलोडेड नहीं है। इसलिए आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा अप्रिशिएट करें और कोशिश करें कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को देखने का, क्योंकि कविताओं से जो प्रश्न पूछे जाएंगे ना, यही रिजल्ट आपको करेंगे। कहानी वाले तो सभी कोई बनाएंगे। तो चलिए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं एक नई एक मउनी फूल के अंतर्गत एक नई जो कविता है उसको लेंगे, धधाइल मूसा। यहाँ पर आप लोग देख ले रहे हैं एक मौनी फूल का मतलब क्या होता है, तो एक टोकरी फूल। और यहाँ फूल से संबंधित है क्या, तो फूल से संबंधित यहाँ फ्लावर नहीं है, यहाँ फूल का संबंध है कविता से। यानी कि कविता, एक मौनी फूल का मतलब होता है कि एक टोकरी कविता, यानी कि एक गोछ कविता। टोकरी में किस प्रकार से रखता है, गुच्छा करके हम लोग जनसन जैसे तैसे नहीं ना सजा देते हैं, तो उसी प्रकार से कविता को भी यहाँ पर जो लिखा गया है श्री संतोष कुमार महतो द्वारा, उन्होंने क्या कहा है, सारे कविताओं को सजा के लगभग थर्टी वन कविताएं हैं इस एक, एक टोकरी में थर्टी वन कविता है। तो थर्टी वन कविता को आपको समझना होगा और थर्टी वन कविता में कहीं से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ऐसा कहीं लिखा हुआ नहीं है कि इसी कविता से प्रश्न पूछेंगे। और एक मौनी फूल जो है यह कम्प्लीटली आप लोगों को रिजल्ट ओरिएंटेड है और ये देगा आपको रिजल्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कविता में क्या है और कहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो पूरे वीडियो में बने रहें, आपके प्रश्न नहीं छूटेंगे एकदम हंड्रेड परसेंट। धाधाइल मूसा एक ऐसा कविता है जिसमें एक किसान है जो किसान अपना घर में किसका लौकी का पौधा लगाता है, उसको बहुत जतन करता है। और जैसा कि आप लोग जानते होंगे, अगर गांव देहात में रहते हैं तो आप लोगों को पता होगा कि चूहा आता है और उसका जो जड़ है उसको काट देता है। ठीक फूलने का समय होगा और लौकी का गाछ मर जाता है। तो यही दर्द को बयां करने का कोशिश किया गया है एकदम मजाकिया अंदाज में श्री संतोष कुमार महतो द्वारा। और बड़ा ही मस्त मोला टाइप से लिखे हैं कि चूहा और किसान के बीच में किस प्रकार का वार्ता होती है और किस प्रकार से किसान चूहा को साथ में मूसा जो बोलते हैं हम लोग खोरठा में, मूसा के साथ में कैसे अपना गुस्सा भी दिखाता है, कैसे अपना बात भी रखता है, यही बोलता है। धाधाइल मतलब होता है वैसा चूहा जो बात नहीं सुनता है और बहुत ओवर स्मार्ट बनने का कोशिश करता है, तो उसी को बोलते हैं धाधाइल। जैसे कोई भी बच्चा बहुत ज़्यादा ओवर स्मार्ट बनता है तो खोरठा में कहते हैं, कहते हैं धधाई रे, मतलब जितना नहीं है उससे ज़्यादा दिखावा करने का कोशिश कर रहा है तुम। तो इसी का आज जो है ये चर्चा करेंगे और फिर हम लोग समझेंगे कि प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाते हैं। तो पहले कविता को समझ लेते हैं ताकि आपको प्रश्न सॉल्व करने में दिक्कत नहीं होगा। पढ़ते हैं, मंचन कर इसका आज हम लोग क्या कहता है कविता में संतोष कुमार महतो जी। अरे धाधाइल मूसा काटी दिले लवाक टूसा, बड़ी जे आशाए रोपलो लोवा, तियन तरकारी खाइत सबे छुआ। मतलब बोलता है ये किसान बोलता है चूहा को कि अरे चूहा तुम काट दिया मेरा लोवा को। लोवा मतलब लौकी, लोवा टूसा मतलब उसका जो है पौधा था उसको काट दिया तुम। कितना आशा से इसको हम लोग रोपे थे ताकि सब बच्चा छुआ पुता सब मिलके हम लोग इसका सब्जी खाएंगे, तरकारी खाता सबे छुआ। पहुँचल गोबर और पाक माटी, पहुँचल गोबर और पाक माटी पाटी, जतन करी बीज रोपलो दुटी दुटी, समय समय देलो पानिक झारी, मने करलो जाय हते मारा फारी। मारा फारी मतलब यहाँ बोकारो है, ठीक है। पाइके भालो पाइके भालो सुंदर बतर, ठीक समय भेल लतर, लत उठावो देके झाँक, चले देखलो नहीं कहीं फाँक। कहने का मतलब है कि हमने जो लोहा का पौधा लगाया, इस लोहा का पौधा को लगाने के लिए हम लोग जो मेहनत किए, उसमें गोबर दिए, उसमें पांक माटी जो बोलते तालाब से जो पंख होता है वो कीचड़ जिसको बोलते हैं उसका सुखा के दिया जाता है। उसके बाद जिस प्रकार से बीज रोपने की प्रकृति है उस प्रकार से बीज रोपे और समय समय पर उस पर पानी दिए और सोचे भी कि लोहा फरेगा तो बोकारो जाएंगे। माराफारी मतलब होता है बोकारो का ही पुराना नाम है माराफारी। तो माराफारी जाएंगे बाजार बेचने के लिए। बोल रहे सब ठीक था, पाइके भलो भालो सुंदर बतर, ठीक समय भेले लतर, मतलब ठीक समय में ये जो लत है मतलब जो झाड़ी है वह भी हुआ और हमने उसको जब लत हुआ तो उसको उठाने के लिए झांक दिए। झांक किसको बोलते हैं, जिसमें देहाती होंगे तो ज़रूर पता होगा, एक डंडा जैसा होता है, मतलब डाली जिसको बोलते हैं, सूखा डाली, उसको लगा के हम लोग लत को ऊपर उठाते हैं। तो देलो झांक, चले देख लो ना कहीं फाँक, देखे हम उसमें कि किसी तरह से कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी क्या होता है वो आगे बोलते हैं चूहा को लेके। तो इतना तक आपको समझ में आ गया होगा, और अगर नहीं आया होगा तो बोलेंगे फिर से मैं कमेंट करके तो फिर से मैं समझा दूंगा। दूसरे पार्ट में कहते हैं कि मने मने खेलो गुड़ चीरा, हबे एते हमार आस पूरा, खाए पी के दू चार सौ टका अरजब और लुगा फाटा किनब धार फाँक करब। यहाँ पर बोलता है मन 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 में हम बहुत खुश थे कि मेरा जो है इच्छा पूर्ण हो जाएगा, मेरा आशा पूर्ण हो जाएगा। खाए पी खाने पीने के बाद भी जो बचेगा उसको हम बेचेंगे और उससे लुगा फटा मतलब होता है कपड़ा वगैरह खरीदेंगे और जो धार उधार हो गया है उससे हमको निजात मिल जाएगा। भय भेलै फूलक फलक समय, मने मने हवे लागले निर्भय। धीरे धीरे फल फूल का समय हुआ तो मन मेरा निर्भय हो गया। कांधे से परकेला चुटरी और मूसा, माटी करी देला सभे लोहा टूसा। मतलब किधर से परक गया एक चुटरी और मूसा। चुटरी बोलते हैं छोटा चूहा को और मूसा बोलते हैं बड़ा चूहा को। चुटरी होता है छोटा चूहा, छोटा वाला चूहा को चुटरी बोला जाता है और बड़ा वाला जो ये मूसक है इसको मूसा बोलते हैं। माटी करी दल सब लोहा टूसा, मतलब सब काट के कर दिया, मतलब उसका सत्यानाश कर दिया। तो बोलते अरे धाधाइल मूसा काटी दले लोहा टूसा, कहे दे तनी गजानने समराय राखत आपन बहाने। यहाँ पर फिंगाठी करता है किसको, तो गजा गजानन मतलब कौन होता है, गणेश जी को। और किसका वाहन है वो चूहा, तो गणेश जी का वाहन है। तो बोल रहे हैं कि काटी दले लवक टूसा कहे दे गजानन संभराए रखत अपन वाहन। मतलब कहने दो गजानन को, वो अपना वाहन को संभाल के रखेंगे, नहीं तो शेष काले आने हते रेट फो रब रहे देबो नए घरे एको गो। तो लास्ट में नहीं होगा और नहीं मानेगा तो लाना होगा रेट फो को, और हम लोग इसको क्या करेंगे, तुम लोग को मार भगाएंगे यहाँ से। तो ये चीज़ें उन्होंने कहा है। और इसके साथ में क्या होता है कि देखिए, जो हम लोग ने जो सवाल लिया था कि इसमें प्रश्न किस प्रकार के पूछे जाते हैं, तो देखिए प्रश्न बहुत तरह से पूछे जा सकते हैं। सबसे पहला प्रश्न तो ये बनता है कि एक मौनी फूल के लेखक कौन है। पहले इसके लेखक के बारे में पूछा जा सकता है। दूसरा प्रश्न हो जाता है कि एक मौनी फूल में कितने कविताएं हैं, कितनी कविताएं हैं, कितनी कविताएं हैं। तीसरा टाइप का पूछा जा सकता है, धधाइल मूसा, धधाइल मूसा जो है वह कहाँ से उद्गृत है, कहाँ से लिया गया है। तो उसका आंसर हो जाएगा एक मौनी फूल, कहाँ से लिया गया है धधाइल मूसा। ये सब हो गया। बोलेगा धधा धधाइल मूसा में किसके बारे में बात हुआ है, धधाइल मूसा में किस बारे में बात हुआ है, किस बारे में बात हुआ है। तो किसके बारे में बात हुआ है, तो किसान और चूहा के बारे में। चूहा किसका वाहन है, मूसा किसका वाहन है, मूसा किसका वाहन है, तो हो जाएगा गजानन। यहाँ गणेश जी नहीं लिखेंगे क्योंकि गजानन इसमें लिखा हुआ है। तो बोलता है <clears throat> किसका वाहन है। तो इसके बाद क्या होगा, सबसे बड़े बात, ये सब तो आसानी से आप सॉल्व कर लेंगे, अगर थोड़ा सा भी नॉलेज है तो सॉल्व कर लेंगे। अब क्या किया जाता है, कहीं कहीं इस टाइप से क्वेश्चन उठा दिया जाता है हार्ड करने के लिए। जैसे कि ये जो पाठ है आपका, पाइके भालो सुंदर बतर ठीक समय भेलो लतर, पाइके भालो सुंदर बतर ठीक समय भेले लतर, लत उठावेले देलो झाँक, चाले देखलो नाई कहीं फाँक। ये उठा लेगा और कहा यह किस कविता गोच से है, कविता गोच से है, तो आंसर हो जाएगा एक मौनी फूल। यह किस कविता का पाठ है, किस कविता का पाठ है, कविता का पाठ है। इस प्रकार से प्रश्न आ जाता है, तब आ जाएगा धधाईल मूसा। इस इतना का देख देगा और इसमें बोलेगा कि एक शब्द उठा लिया जाएगा कि झांक का मतलब क्या होता है, झांक का क्या अर्थ होता है, तो पेड़ की टहनी, आंसर हो जाएगा पेड़ की टहनी। इसी प्रकार से जैसे होता है कि तरकारी, तरकारी शब्द का क्या मतलब है, तो तरकारी मतलब होता है सब्जी जो हम लोग बनाते हैं। तो इस प्रकार के आप लोगों को प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो पूरा मतलब क्या है इसका, ये चीज़ को जानिए कि पूरा कविता को आपको समझना होगा, और अगर समझ लेते हैं तो आपको कहीं समस्या नहीं होगा। पाक माटी पाटी क्या है, शब्दों को मारा फारी का कहाँ जाने खोज रहा है कि मने कर लो जाए हते मारा फारी, तो बोलेगा कि जो किसान है वो कहाँ जाने खोज रहा है, तो मारा फारी आंसर होगा उसका। इस प्रकार से मतलब आपको जवाब देने होंगे और ये सारे क्वेश्चंस हार्ड हो जाते हैं, ये निर्णायक भी होंगे। आपको जो परीक्षा में जो जवाब दीजिएगा आपके निर्णायक यही होंगे, आपके वे जो कहानी वाले हैं वे सब निर्णायक नहीं होंगे, इसलिए क्योंकि वहाँ से जवाब लगभग लगभग सब कोई देंगे। तो आपको कोशिश करना है कविताओं को पढ़ने का। एक मौनी फूल, इसमें जितने कविताएं हैं उसको अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो बहुत ही फायदेमंद में रहिएगा, फ़ायदे में रहिएगा। और कोशिश कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करने का और ज़्यादा से ज़्यादा देखने का वीडियो को। धन्यवाद, जोहार, जय हिंद।